नमस्कार, मैं मुन्ना, आप सभी का Cook With Munna चैनल बहुत बहुत मनपूर्वक स्वागत करता हूँ। आज हम whipped cream कैसे बनाते हैं वो देखने वाले हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से whipped cream के वीडियो करने का प्रयास किया है। वैसे ही आप इस वीडियो में जानेंगे whipped cream हमारी क्यों मेल्ट हो जाती है, वैसे ही whipped cream फेंटने के लिए हमें कितने वैट की बीटर की आवश्यकता लगती है और whipped cream हमारी कितने दिन तक अच्छी रहती है, वैसे ही हम जानेंगे whipped cream को कहाँ स्टोर करना है और वो क्यों मेल्ट हो जाती है। अगर आप हमारा चैनल पहली बार ही देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस कीजिए। चलो तो फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम whipped cream कौन सी कंपनी या ब्रांड की लेनी वो देखेंगे। तो मैं जिस एरिया में रहता हूँ मुझे उधर प्रीमियम कंपनी की ट्रोपोलाइट ब्रांड की whipped cream अवेलेबल हुई है। ऐसा भी हो सकता है आप जिस एरिया में रहते हैं उधर प्राइम इस कंपनी की स्टार whipped cream भी अवेलेबल हो सकती है। तो whipped cream बनाने के प्रोसेस में हम कौन से ब्रांड की या कंपनी की whipped cream लेते हैं उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। जस्ट हमें ये देखना है कि बॉक्स के ऊपर हमारे whipped cream ऐसा मेंशन किया हुआ है कि नहीं। जैसे कि मार्केट में अमूल की फ्रेश क्रीम मिलती है, उससे हम क्रीम बना सकते हैं, बट उससे केक के आइसिंग हम नहीं कर सकते हैं। वैसे ही मैं आपको ट्रोपोलाइट ब्रांड के whipped cream के पैकेट को उल्टा करके दिखाता हूँ। यह देखिए, पैकेट के ऊपर हमें सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है, जैसे कि यह थाउजेंड ग्राम का पैकेट है और इसका नेट वेट वन के जी इतना है। यह वन के जी का पैकेट मुझे, मैं जिस एरिया में रहता हूँ उधर वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का मिला है। आप जिस भी एरिया में रहते होगे उधर इस पैकेट की कीमत कम या ज़्यादा हो सकती है। वैसे आप देख सकते हैं ऊपर के साइड में हमें टू ओपन ऐसा लिख के दिया है, इधर से हमें पैकेट को ओपन करना है। वैसे ही इधर देख सकते हैं कैसे हमें पैकेट को स्टोर करना है, वो भी इंफॉर्मेशन पैकेट के ऊपर प्रोवाइड की गई है कंपनी के ओर से। वैसे ही यह पैकेट हम दो मंथ के लिए आराम से फ्रीजर में स्टोर करके रख सकते हैं। यह पैकेट हमें फ्रिज में जिधर आइस होता है उधर स्टोर करके रखना है। वैसे ही आप देख सकते हैं पैकेट के ऊपर हमें ग्रीन कलर का सिंबल दिया है। यह सिंबल यह दर्शाता है कि यह क्रीम पूरी तरह से वेजिटेरियन के लिए बनी है। वैसे मैंने पहले भी आपको बताया बॉक्स के ऊपर पर्सनली हमें टू ओपन ऐसा लिख के दिया है, उधर से अभी हमें पैकेट कैसे ओपन करना है वो दिखाता हूँ। यह देखिए, इस प्रकार से हमें पैकेट को ओपन करना है। इस तरीके से हमें पैकेट को ओपन करके लेना होता है। उसी प्रकार आप वीडियो में देख सकते हैं। यह देखिए, आप देख सकते हैं पूरी तरीके से हमारी क्रीम ये फ्रोजन मतलब बर्फ के रूप में है। ऐसे ही हमें बर्फ में क्रीम स्टोर करके रखनी होती है, बट हम जब भी whipped cream बनाने के लेते हैं तभी हमें क्रीम है लिक्विड स्वरूप में चाहिए होती है। वैसे ही मैंने वीडियो में पैकेट को कैसे ओपन करना है वो दिखाया, वैसे ही हम पैकेट को कैसे स्टोर करना है वो भी देखेंगे। अभी हमने जिस तरीके से पैकेट को ओपन किया था उसी प्रकार से हमें पैकेट को क्लोज करना है। इस तरीके से पैकेट को क्लोज करने के बाद इसके ऊपर एक सेलो टेप लगा देने की और यह पैकेट हमें फ्रीजर में स्टोर करके रखना है। पैकेट हमें फ्रीजर में रखते समय इसमें बर्फ ना जाए, इस पर खास हमें ध्यान देना है। तो हमारी क्रीम बीट करने के बाद मेल्ट क्यों होते हैं, उस क्वेश्चन का आंसर है कि हमारी क्रीम में थोड़ा ही बर्फ गया तो हमारी क्रीम मेल्ट होएगी।
जैसे हमने whipped cream के बारे में जाना, वैसे ही हम अभी बीटर के विषय में जानने वाले हैं। तो बीटर हमें किस ब्रांड या कंपनी का लेना है, वैसे बीटर का वैट कितना होना चाहिए वो देखेंगे। whipped cream बनाने के लिए हमें 300 या 300 प्लस वैट के बीटर की आवश्यकता लगती है। मैंने इधर स्टॉक या कंपनी का बीटर यूज किया है। whipped cream बनाते समय हम किस कंपनी या ब्रांड का बीटर लेते हैं वो कुछ भी जरूरी नहीं होता, बस हमारा बीटर है थ्री हंड्रेड या थ्री हंड्रेड प्लस वैट का होना जरूरी होता है। हम जब भी बीटर लेते हैं तभी हमें कंपनी बीटर के साथ ऐसे दो ब्लेड्स प्रोवाइड करती है। इस ब्लेड का उपयोग करके हम whipped cream बनाते हैं। ये ब्लेड हमें मशीन में यह जो हमें निशान दिए हैं उसे फिलअप कर देने होते हैं। जस्ट हमें इधर निशान दिए उसमें यह ब्लेड इंसर्ट करके ऐसे प्रेस कर देने होते हैं इस तरीके से। सेकेंड वाला भी हम इसी प्रकार से लगाएंगे। तो यह थी बीटर के विषय शॉर्ट ऐसी बट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। अभी हम एक्चुअली क्रीम फेंटने को शुरुआत कर रहे हैं, तो क्रीम फेंटने के लिए हमें कौन से बर्तन की आवश्यकता है वो देखेंगे। तो आप क्रीम फेंटने के लिए इस प्रकार से कांच का या प्लास्टिक का, वैसे ही आप स्टील के बर्तन में भी आप क्रीम फेंट सकते हैं। बस हमें बर्तन लेते हुए हमारे ध्यान में रखना है कि बर्तन हमारा चौड़ा नहीं होते हुए ऐसा डीप होना चाहिए। आपको यह बहुत ही जरूरी बात अभी ध्यान में रखनी कि आप जिस भी बर्तन में क्रीम को बीट करने वाले वो बर्तन हमें दस मिनट के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा कर लेना है। मैं अभी इस ठंडे बाउल में ऐड कर रहा हूँ एक पाव इतनी मीन्स दो सौ पचास एम एल इतनी whipping cream. क्रीम देख सकते हैं आप अपनी लिक्विड स्वरूप में है। वैसे ही हमें क्रीम लेते समय 250 एम एल है, उससे ज़्यादा या कम भी क्रीम नहीं लेनी है। अभी मैं स्पैचुला की मदद से कप की क्रीम भी निकाल रहा हूँ। अभी हम क्रीम को बीट करना स्टार्ट कर रहे हैं। बीटर हमें इस प्रकार से क्रीम में डालकर डिप कर लेना है और एकदम स्लो स्पीड पर इसे चारों तरफ से चलाना है। अभी हमें बीटर को एक मिनट के लिए एकदम स्लो स्पीड पर इसे चलाना है, जिससे कि हमारी क्रीम है सॉफ्ट बनती है। वैसे ही आप देख सकते हैं बीटर को हमें क्रीम के चारों तरफ से चलाना है। वैसे आप अभी एक मिनट बाद देख सकते हैं हमारी क्रीम देखिए ऑलमोस्ट डबल हो गई है। अभी हम वैसे ही बीटर को एक एक स्पीड इंक्रीज करते हुए चलाते रहेंगे। इसी प्रकार से हमें चारों तरफ से बीटर चलाना है। वैसे ही हमें ये ध्यान में रखना है कि क्रीम बीट करते समय हमें क्रीम को बीट करना छोड़ के किधर भी दूसरे काम के लिए निकल नहीं जाना है, नहीं तो हमारी क्रीम है बीट नहीं होगी। वैसे ही आपको मार्केट जैसे सॉफ्ट ऐसे केक की आइसिंग करनी है तो आपको ऐसे ही स्लो से हाई तक आपको स्पीड एक एक करके इंक्रीज करते रहना है, जिससे हमारी क्रीम हार्ड न बनकर सॉफ्ट बनेगी। अगर आप इधर तक हमारे वीडियो देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और बाजू में जो बेल आइकन होगा उसे भी प्रेस कीजिए, इससे कि आपको हमारे आने वाली सभी रेसिपीज़ का अपलोड मिलते रहेंगे। वैसे ही आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक दीजिए। अभी मुझे तकरीबन पाँच मिनट हो गए whipped cream अपनी बीट करते हुए। यह देखिए अपने whipped cream का वॉल्यूम आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट दुगने से तीन गुना हो गया है। वैसे ही आप देख सकते हैं whipped cream के ऊपर अपने सॉफ्ट ऐसे पिक्स आने लगे हैं। अभी हमारी क्रीम रेडी नहीं हुई है। बहुत सारे लोग इस स्टेज पे ही अपनी whipped cream बीट करना छोड़ देते हैं, बट हम ऐसे सॉफ्ट क्रीम का उपयोग करके केक की आइसिंग नहीं कर सकते।
अभी मैं और दो मिनट के लिए whipped cream को बीट करके लेता हूँ। एकदम हाई स्पीड के ऊपर अभी हमें बीटर को चलाना है। क्रीम को चारों तरफ़ से हमें ऐसे ही फेंटते रहना है। यह देखिए, और दो मिनट के लिए मैंने whipped cream को बीट करके लिया है। वैसे ही हमें पाँच या सात मिनट whipped cream को बीट करने में लग ही जाते हैं। अभी हमारी whipped cream परफेक्टली बीट हुए वो जानने के बहुत सारे ट्रिक है, वो आपको बताता हूँ। यह देखिए, whipped cream के ऊपर आपको लेयर्स दिख रहे हैं। इससे आप पता लगा सकते हैं कि हमारी क्रीम है परफेक्टली बीट हुई है। और सेकंड ट्रिक यह है कि आप अपना बीट किया हुआ बाउल ऐसे उल्टा कर दीजिए। यह देखिए, क्रीम अपने नीचे गिर नहीं रही है। इसका मतलब है कि हमारी क्रीम यह परफेक्टली बीट हुई है। अभी तीसरी ट्रिक यह है कि एक स्पैचुला लेने का और क्रीम में ऐसे चला देने का। यह देखिए, स्पैचुला के ऊपर की क्रीम हमारे नीचे गिर नहीं रही है। इसका मतलब है कि हमारी क्रीम परफेक्टली बीट हुई है। वैसे ही आप देख सकते हैं, स्पैचुला के ऊपर का जो पॉइंट है वो बिल्कुल स्टेबल रह रहा है। इसका मतलब है कि हमारी क्रीम परफेक्टली बीट हुई है। अगर आपका वो पॉइंट स्टेबल नहीं रहा तो आप समझ जाइए कि आपकी क्रीम है परफेक्टली बीट नहीं हुई है, तो आपकी क्रीम आपको और चलानी होगी। अभी हम इसी क्रीम का प्रयोग करके बाजार में जैसे हमें बेकरी स्टाइल आइसिंग किया हुआ केक मिलता है वो कर सकते हैं, या तो हम इसी क्रीम का प्रयोग करके बहुत सारे डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं आपको डिज़ाइन करके दिखाता हूँ। अभी मैं आपको थोड़े से डिज़ाइन करके दिखाता हूँ। उसके लिए मैंने इधर पाइपिंग बैग ली है। पाइपिंग बैग को हमें इस प्रकार से अपने हाथों में डालकर फोल्ड कर लेना है। आप चाहे तो ग्लास में डाल के भी पाइपिंग बैग को फोल्ड कर सकते हैं। इस प्रकार से आपने पाइपिंग बैग को फोल्ड कर लिया। अभी हम इसमें स्टार नोजल ऐड कर देंगे इस प्रकार से। यह देखिए, अभी हम पाइपिंग बैग को नीचे से थोड़ा सा कट कर लगा लेंगे। अभी हम पाइपिंग बैग में अपनी रेडी की हुई क्रीम फिलअप कर देंगे। इस प्रकार से हमें क्रीम को इंसर्ट कर देना है। अभी मैं पाइपिंग बैग को क्लोज करके क्रीम को थोड़ा इस प्रकार से नीचे की ओर खींच लूँगा। इस तरीके से अभी हम पाइपिंग बैग को ऐसे टाइट कर लेंगे। अभी मैं इस स्टार वाले एम वन नोजल का उपयोग करके आपको डिजाइन करके दिखाता हूँ। यह देखिए, हमें इस प्रकार से फ्लावर्स बना लेने हैं। छोटे बड़े आप जिस आकार में चाहे उस आकार में फ्लावर्स बना सकते हैं। अभी मैं आपको और एक डिज़ाइन करके दिखाता हूँ। यह देखिए, इस प्रकार से हमें पाइपिंग बैग उठानी है, रखनी है, उठानी है, रखनी है। इस प्रकार से आप अपने केक को स्टार वाली बॉर्डर निकाल सकते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत बॉर्डर इससे तैयार हो जाती है। यह देखिए, इसी नोजल का उपयोग करके हम एक और बॉर्डर वाली डिज़ाइन करके दिखाते हैं। यह देखिए, जस्ट हमें नोजल रखना है और आगे की ओर खींचना है, रखना है, खींचना है। सो आज के हमारे whipped cream के बारे में जानकारी इधर तक की थी। सो आपको यह वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस कीजिए। वैसे ही हमें कमेंट में जरूर आपकी प्रतिक्रिया बताना। So thanks for watching, thank you.